Hello friends, welcome to Quant Study. आज हम करने जा रहे हैं ANALOGY चैप्टर का पार्ट थ्री। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। उसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं। ये रहे डायरेक्ट लिंक्स आपकी स्क्रीन पर। जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए।
ANALOGY चैप्टर में हम पढ़ेंगे नौ टाइप्स, जिसमें से हम आठ पढ़ चुके हैं।
और आज हम करने जा रहे हैं इसकी टाइप नाइन, जो कि है अल्फ़ाबेट ANALOGY। शुरू करने से पहले मैं आप मैं चाहूँगा कि आप जो हमारे अल्फ़ाबेट्स हैं, जो छब्बीस अल्फ़ाबेट हैं हमारे इंग्लिश में, उन सबको लर्न कीजिए, उनकी पोजीशंस लर्न कीजिए। जैसे कि छब्बीस अल्फ़ाबेट हैं और ख़त्म होते हैं जेड पे, तो जेड हो गया हमारा ट्वेंटी सिक्स्थ अल्फ़ाबेट। वैसे ही ए से शुरू होता है तो ए हो गया फर्स्ट, बी हो गया सेकंड, सी हो गया थर्ड, डी हो गया फोर्थ। ऐसे ही करते करते हर एक अल्फ़ाबेट की पोजीशंस लर्न कीजिए। ये आपकी स्क्रीन पर मैंने हर अल्फ़ाबेट की पोजीशन दी हुई है। साथ ही साथ एक वर्ड है इजोटी, ठीक है। ये इजोटी जो है ये सीक्वेंस में है, जो कि वो अल्फ़ाबेट है जो फाइव के मल्टीप्लिकेशन में आते हैं। यानी कि ई जो होगा वो फाइव, इसकी पोजीशन होगी फाइव, जे होगा टेन, ओ होगा फिफ्टीन, टी होगा ट्वेंटी और वाई होगा ट्वेंटी फाइव, ठीक है। एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, ये जो नंबर लिखे हुए हैं ए से एम लेफ़्ट से राइट जा रहे हैं और एन से जेड राइट से लेफ़्ट जा रहे हैं। ऐसा मैंने क्यों किया है? क्योंकि देखिए ए और उसी के नीचे लिखा है जेड, ए का जो इन्वर्स होगा वो होगा जेड, वैसे ही बी का जो इन्वर्स होगा वो होगा वाई। यानी कि ए अगर स्टार्टिंग से पहला अल्फ़ाबेट है तो जेड जो है वो एंड से पहला अल्फ़ाबेट है। वैसे ही बी अगर स्टार्टिंग से दूसरा अल्फ़ाबेट है, वैसे ही वाई जो होगा वो एंड से दूसरा अल्फ़ाबेट होगा। तो ये C X D W E V ये सब जो है एक दूसरे के ऑपोजिट हैं। ऑपोजिट को लर्न करने की एक और ट्रिक भी है। जैसे आपको किसी अल्फ़ाबेट का ऑपोजिट निकालना होगा तो क्या करना, आप सत्ताईस में से उस अल्फ़ाबेट की पोजीशन माइनस कर लेना। जैसे कि आप एग्जांपल देख लीजिए, आपको F का ऑपोजिट देखना है, यानी F का रिवर्स देखना है। तो मैंने आपको ट्रिक बताई सत्ताईस से माइनस करने की। अब क्या होगा, जैसे उन्होंने पूछा है आपको कि F का रिवर्स बताइए, तो सत्ताईस में से आप सिक्स माइनस करोगे, आपके पास आएगा इक्कीस। और आप देख सकते हैं F के बिल्कुल नीचे लिखा है U और U की पोजीशन है इक्कीस। वैसे ही आप कोई भी नंबर ले लीजिए, जैसे J ले लीजिए, J का आपको रिवर्स निकालना है। सत्ताईस में से आप दस माइनस करेंगे, आपके पास आएगा सतारह, और J के बिल्कुल नीचे लिखा है सतारह, जो कि होती है Q की पोजीशन। तो ये है एक छोटी सी ट्रिक हर अल्फ़ाबेट को रिवर्स को याद करने वाली, ठीक है। अब शुरू करते हैं हमारी अल्फ़ाबेटिकल एनालॉगीज़। हमारा क्वेश्चन कह रहा है ए बी सी डी का जो रिलेशन है ओ पी क्यू आर के साथ, वही relation W X Y Z का किसके साथ होगा। तो देखते हैं इसका सोल्यूशन कैसे करना है। तो सबसे पहले हमने चीज़ देखी कि ए बी सी डी एक सीक्वेंस में है, यानी इनके बीच में किसी भी अल्फ़ाबेट का गैप नहीं है। वैसे ही ओ पी क्यू आर एक सीक्वेंस में है, उनमें भी किसी भी अल्फ़ाबेट का गैप नहीं है।
वही चीज़ हमने देखनी है डब्ल्यू एक्स वाई जेड भी एक सीक्वेंस में, तो उसका जो रिलेशन होगा जिस भी टर्म के साथ होगा वो टर्म भी एक सीक्वेंस में होगी जिसमें से कोई भी अल्फ़ाबेट स्किप नहीं होगा। तो हमने ऑप्शन देखे तो हमारे चारों ऑप्शन दिख रहे हैं कि चारों के चारों ऑप्शन जो है वो एक सीक्वेंस में है। तो भाई हमारा ये वाली जो हमने अप्रोच लगाई ये तो काम नहीं आई। अब हम देखेंगे अल्फ़ाबेट टू अल्फ़ाबेट अप्रोच। उसमें क्या होगा कि आप फर्स्ट अल्फ़ाबेट फर्स्ट पार्ट का यानी कि ए, उसका रिलेशन निकालेंगे फर्स्ट अल्फ़ाबेट सेकंड पार्ट का यानी कि ओ। जैसा रिलेशन ए का ओ के साथ होगा वैसा ही रिलेशन डब्ल्यू का नेक्स्ट सीरीज जो भी आएगी उसके साथ होगा। तो हमने देखा कि ए जो है वो फर्स्ट अल्फ़ाबेट है, ओ जो है वो फिफ्टींथ अल्फ़ाबेट है।
तो ए और ओ के बीच में जो गैप आ रहा है वो है 14 का।
तो एक ऑब्वियस सी बात है कि जो थर्ड पार्ट है उसका पहला अल्फ़ाबेट डब्ल्यू, उसका फोर्थ पार्ट के साथ जो फोर्थ पार्ट के पहला अल्फ़ाबेट के साथ जो रिलेशन होगा
सेम होगा, यानी 14 का गैप आएगा डब्ल्यू और उसके नेक्स्ट अल्फ़ाबेट में।
तो हमारे पास डब्ल्यू में जब हम 14 ऐड करेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा K L M N. Basically हमने फर्स्ट अल्फ़ाबेट ही निकाला है, पर हमारे चारों ऑप्शन में जब फर्स्ट अल्फ़ाबेट अलग है तो हमें एक एक करके इनको मैच करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। अगर फर्स्ट अल्फ़ाबेट सेम होता चारों ऑप्शन में तो हम सेकंड अल्फ़ाबेट पे जंप करते और सेकंड अल्फ़ाबेट का रिलेशन निकालते नेक्स्ट सीरीज़ के सेकंड अल्फ़ाबेट से। ठीक है, इसमें फर्स्ट अल्फ़ाबेट सबके सब अलग थे तो इसीलिए हमने फर्स्ट अल्फ़ाबेट अप्रोच लगाई। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया ए सी ई जी का जो रिलेशन है डी एफ एच जे के साथ, वही रिलेशन हमें निकालना है क्यू एस यू डब्ल्यू का उसके नेक्स्ट सीरीज़ के साथ। तो हमने देखा ए जो है वो वन है, डी जो है वो फोर है, वही first alphabet to first alphabet की अप्रोच लगाई, इनका डिफरेंस आया थ्री का। तो हमें क्यू में थ्री ऐड करना है ताकि हमारे पास नेक्स्ट सीरीज़ का फर्स्ट अल्फ़ाबेट आ जाए। क्यू में थ्री ऐड करने पे आया टी। तो हमने देखा कि भाई टी जो है वो एक सी ऑप्शन में भी है और एक डी ऑप्शन में भी है, तो हमारा ए और बी जो है वो कैंसिल हो गया। अब हमें सी और डी में से निकालना है। ठीक है, अब हम सी ऑप्शन पे काम करेंगे। सी ऑप्शन में हमने देखा कि टी क्यू एस टी दिया गया है, यानी कि टी पहले इन बड़ा नंबर है, फिर क्यू छोटा हुआ, फिर एस हुआ वापस बड़ा, और फिर आया टी जो कि था एस से भी बड़ा। तो हमने देखा कि हमारा क्वेश्चन कह रहा है ए सी ई जी और डी एफ एच जे। तो क्लियरली हमारे क्वेश्चन के पैटर्न में जो है वो लगातार बढ़ रहे हैं नंबर, कोई भी छोटा नहीं हो रहा। पर हमारा ऑप्शन सी जो है वो कह रहा है कि टी जो है बड़ा नंबर है, फिर क्यू जो है छोटा, यानी टी से पहले कम हो रहा है, क्यू पे जा रहा है, फिर क्यू एस टी फिर वापस इंक्रीज हो रहा है। तो सी ऑप्शन हमारा हो गया गलत। आते हैं डी ऑप्शन पे। वैसे तो हमारे पास बचा ही डी ऑप्शन है तो डी ऑप्शन सही आंसर होगा, फिर भी एक बार चेक कर लेते हैं। T V X J, T होता है ट्वेंटी, वी होता है ट्वेंटी टू, एक्स होता है ट्वेंटी फोर एंड जेड होता है ट्वेंटी सिक्स, यानी कि एक कॉन्स्टेंटली ये इंक्रीज हो रहे हैं और एक सीक्वेंस में भी है, वैसी सीक्वेंस में जैसे सीक्वेंस में हमारा क्वेश्चन है। तो हमारा डी ऑप्शन आ गया राइट आंसर। अब आया नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है बड़ा डी छोटा डी और ए, इसका रिलेशन है छोटा ए बड़ा डी बड़ा डी के साथ। तो बड़ा आर छोटा आर बी का नेक्स्ट टर्म के साथ क्या रिलेशन होगा? अगर आप ध्यान से देखें तो जहाँ पे हमें दिया हुआ है डी बड़ा डी छोटा डी ए, यानी कि पहले तो चीज़ आ गई कि बड़ा अल्फ़ाबेट छोटा अल्फ़ाबेट छोटा अल्फ़ाबेट, पहले पहले पार्ट में आ रहा है बड़ा अल्फ़ाबेट छोटा अल्फ़ाबेट छोटा अल्फ़ाबेट, तो नेक्स्ट पार्ट में आ रहा है छोटा अल्फ़ाबेट बड़ा अल्फ़ाबेट बड़ा, बड़ा अल्फ़ाबेट। और एक और चीज़ आप देखेंगे कि पहले पार्ट में है डी डी ए, दूसरे पार्ट में है ए डी डी, यानी पहले पार्ट को रिवर्स करके दूसरे पार्ट में लिखा है और अल्फ़ाबेट का पैटर्न तो मैंने आपको बता ही दिया। वैसी ही चीज़ अगर हम अप्लाई करें, थर्ड पार्ट में हमें दिया हुआ है बड़ा अल्फ़ाबेट जो कि है आर, छोटा अल्फ़ाबेट जो कि है आर और फिर छोटा अल्फ़ाबेट जो कि है बी। अब हम सेम लॉजिक अप्लाई करेंगे कि एक तो अब छोटा बड़ा बड़ा अल्फ़ाबेट होना है और रिवर्स भी होना है साथ ही साथ। तो छोटा बड़ा बड़ा अल्फ़ाबेट करेंगे तो हम देखेंगे कि सबसे पहला अल्फ़ाबेट जो होगा वो छोटा होगा, सेकंड अल्फ़ाबेट जो होगा वो बड़ा और थर्ड भी बड़ा। तो वो हमें दिख रहा है सिर्फ ऑप्शन बी में। अब इस ऑप्शन बी को कंफर्म भी कर लेते हैं। ये चीज़ जब हम रिवर्स में लिखेंगे तो हमारे पास बी आर आर आएगा, तो वही चीज़ हमें ऑप्शन बी में दिख रही है कि बी आर आर रिवर्स में भी लिखा हुआ है और बी आर आर अल्फ़ाबेटिकली छोटा अल्फ़ाबेट बड़ा अल्फ़ाबेट बड़ा अल्फ़ाबेट इस पैटर्न को भी फॉलो कर रहा है। तो हमारा राइट ऑप्शन है बी। अब हम आया हमारा next question, B U C K E T, इसका रिलेशन जो है A C T V B D J L D F S U, इस टर्म के साथ जो रिलेशन आएगा वही रिलेशन हमें बोनस का निकालना है कि किस टर्म के साथ आएगा। तो भाई देखने में ही पता चल रहा है कि B U C K E T जो है वो उसके नेक्स्ट पार्ट जिसके साथ रिलेशन दिया गया उसके कंपैरिजन काफ़ी छोटा है। तो सबसे पहले हम गिनेंगे इनके अल्फ़ाबेट। बकेट में है सिर्फ छः ही अल्फ़ाबेट, जबकि उसके next series A C T V B D J L D F S U इसमें है बारह अल्फ़ाबेट जो कि एग्जैक्टली बकेट के डबल हैं। इसका मतलब ये है कि हर एक अल्फ़ाबेट फर्स्ट पार्ट के हर एक अल्फ़ाबेट के लिए सेकंड पार्ट के दो अल्फ़ाबेट यूज़ हो रहे हैं, यानी कि बी के लिए ए सी, यू के लिए टी वी, सी के लिए B D and so on. अब हमने देखा कि यही मेथड हमें अप्लाई करना है बोनस पे। तो हमारा ऑप्शन ए, सी और डी तीनों शुरू हो रहे हैं ए सी से और ख़त्म हो रहे हैं आर टी पे, यानी कि बोनस में जो हमारा बी अल्फ़ाबेट है उसके लिए ए सी यूज़ हो रहा है और एस अल्फ़ाबेट के लिए आर टी। तो हम बी और एस पे काम नहीं करेंगे, हम काम करेंगे सीधा ओ, एन और यू पे। अब देखिए बकेट के लिए जो पैटर्न यूज़ हो रहा है वो है बी के लिए ए सी, यानी कि बी से एक पहला वाला अल्फ़ाबेट जो कि था ए और बी के एक बाद वाला अल्फ़ाबेट जो कि था सी। वैसे ही यू के लिए टी वी यूज़ हुआ है, यू से पहला अल्फ़ाबेट टी, यू से बाद का अल्फ़ाबेट वी। यही पैटर्न हम लगाएंगे बोनस पर। अब बी और एस पे हम काम नहीं करेंगे, हम काम करेंगे सीधा ओ पे। तो ओ से एक पहला अल्फ़ाबेट आता है एन, और ओ से एक बाद का अल्फ़ाबेट आता है पी, यानी कि बोनस में बी का ए सी तो रहेगा ही, ओ का आएगा एन पी। जब हम ऑप्शंस में देखते हैं तो हमें एन पी मिल रहा है सिर्फ ऑप्शन सी में, तो हम आगे ये क्वेश्चन और सॉल्व ही नहीं करेंगे, हमारा सीधा सीधा ऑप्शन आ जाएगा ऑप्शन सी, और यही है हमारा करेक्ट आंसर। टाइप 9 जो कि थी अल्फ़ाबेटिकल एनालॉगी, ये अब कंप्लीट हो चुकी है। अब मैं चाहूँगा, मैं फिर से ये चीज़ आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ। ये है अल्फ़ाबेट, अल्फ़ाबेट के सामने उनका रिस्पेक्टिव नंबर है और नीचे देखिए अल्फ़ाबेट के नीचे जो है उनके ऑपोजिट्स लिखे हुए हैं। तो मैं बार-बार यही चीज़ कह रहा हूँ, ये अल्फ़ाबेट्स और उनकी पोजीशन को याद कर लीजिए और उनके रिवर्स को भी याद कर लीजिए। अगर आपसे रिवर्स याद नहीं हो रहे हैं तो मैंने आपको ट्रिक भी बता दी, 27 में से पोजीशन को माइनस करोगे रिवर्स आ जाएगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके अल्फ़ाबेटिकल ANALOGY चैप्टर के नज़रिए से, इसीलिए ये चीज़ मैंने दोबारा एंड में दी है आपको ताकि आप इसे अच्छे से पढ़ लें। इसी के साथ हमारा ANALOGY जो है वो कम्प्लीटली ख़त्म होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इन वीडियोस को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you.